हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि सूर्य इतना गर्म क्यों होता है। जब आप गर्मी के मौसम में समुद्र तट या किसी नदी के किनारे पर घूमते हैं तो उस वक्त आप ये सोचते होंगे कि आज सूर्य सामान्य से अधिक गर्म लग रहा है, लेकिन यकीन मानिए सूर्य सर्दियों में भी उतना ही गर्म होता है जितना कि वह गर्मियों में होता है। उसकी गर्मी में कोई बदलाव नहीं आता है। सूर्य की गर्मी हम पर कितना प्रभाव डालती है ये सब बादलों पर निर्भर करता है और आकाश में सूर्य कितना ऊंचा है ये भी निर्भर करता है। अक्सर गर्मियों के दिनों में दोपहर के समय सूर्य अधिक गर्म होता है, जिससे जमीन गर्म हो जाती है और जमीन के संपर्क में आने से हवा गर्म हो जाती है और आप झुलसने लगते हो। अगर हमारे वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड और जल वाष्प इसमें से कुछ गर्मी को अवशोषित नहीं करते हैं तो यह गर्मी वापस अंतरिक्ष में चली जाती है। उस स्थिति में महासागर थोड़े गर्म हो जाते हैं, जिससे अधिक जल वाष्प बन जाता है। ये एक जटिल प्रक्रिया होती है। आइए अब बात करते हैं हमारे मेन टॉपिक पे कि आखिर सूर्य इतना गर्म होता क्यों है। उन्नीसवीं सदी तक यह सब वैज्ञानिकों के लिए एक पहेली था, क्योंकि भूवैज्ञानिक और जीवाश्म ने यह सिद्ध कर दिया था कि हमारी पृथ्वी कई करोड़ों वर्ष पुरानी है। अगर सूरज की गर्मी किसी जलते हुए कोयले, गैसोलीन या किसी अन्य चीज से आ रही होती तो वो बहुत पहले ही जलकर समाप्त हो जाती, लेकिन ये कुछ और अधिक शक्तिशाली ईंधन है जो अभी तक जल रहा है। इसका पहला सुराग तब आया जब मेरी क्यूरी ने रेडियम तत्व की खोज की। जब कोई भारी तत्व टुकड़ों में टूट जाता है तो उसे परमाणु ऊर्जा निकलती है और यही परमाणु विखंडन होता है, जिसके कारण परमाणु बम और परमाणु रिएक्टर बनते हैं। मेरी क्यूरी की खोज के कुछ समय बाद अल्बर्ट आइंस्टीन ने सिद्धांत दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि द्रव्यमान केंद्रित ऊर्जा का ही एक रूप है, क्योंकि भारी हाइड्रोजन जब एक साथ फ्यूज होते हैं तो उनसे हीलियम का एक परमाणु बनता है। इस प्रक्रिया से बहुत थोड़ा सा द्रव्यमान बहुत सारी ऊर्जा में बदल जाता है। इसने ही हमें यह समझाया कि कैसे सूर्य आने वाले अरबों वर्षों तक चमकता रह सकता है और पृथ्वी कितनी ही पुरानी क्यों न हो जाए उसे सूरज की गर्मी मिलती रहेगी। चलिए अब बात करते हैं कि सूर्य किन चीजों से बना है। सूर्य जो हमारे ग्रह को गर्म करता है और पृथ्वी पर हर चीज में जीवन लाता है, वह गैस का एक बड़ा गोला है। वे गैसें ज्यादातर हाइड्रोजन और हीलियम है, लेकिन इसके साथ ही सूर्य में ऑक्सीजन, कार्बन, नाइट्रोजन, मैग्नीशियम और आयरन सहित कई अन्य तत्व भी कम मात्रा में होते हैं। सूर्य के केंद्र में न्यूक्लियर फ्यूजन प्रक्रिया में प्रति सेकंड लाखों टन हाइड्रोजन जलता है। ये फ्यूजन हाइड्रोजन को हीलियम में बदल देता है, जिससे बहुत बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है। इस प्रक्रिया से गर्मी और प्रकाश की किरणें बनती है, जो अंत में हमारी पृथ्वी तक पहुंचती है। गर्मी के दिनों में आप जहां रहते हैं वहां कितनी गर्मी पड़ती है, यह सब आपकी भूगोलीय स्थिति पर निर्भर करता है। गर्मियों के दौरान हमारी पृथ्वी पर ऐसे कई स्थान हैं जहां तापमान सौ डिग्री फ़ारेनहाइट से अधिक होता है। इसलिए सोचिए, अगर हमारी पृथ्वी सूरज के करीब होती तो यहाँ कितनी गर्मी होती। लेकिन तिरानवे मिलियन मील दूरी पर स्थित हमारी पृथ्वी सूर्य से इतनी दूर है कि हम पृथ्वी पर आराम से रह सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि आखिर सूर्य कितना गर्म होता है।
पृथ्वी पर सबसे गर्म चीज क्या है? तो लोगों का जवाब होगा लावा। लावा वास्तव में बहुत गर्म है, जो बाईस सौ डिग्री फ़ारेनहाइट या उससे अधिक के तापमान तक पहुंच जाता है। लेकिन आप जानते हैं कि लावा भी सूरज की गर्मी के सामने कुछ भी नहीं है। सूर्य का तापमान दस हज़ार डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। यह धरती पर मौजूद सबसे गर्म लावा से करीब पांच गुना ज्यादा गर्म है। और जब आप सूर्य की सतह फोटोस्फीयर से दूर जाते हैं तो सूर्य का तापमान और भी गर्म हो जाता है। कई लोगों के मन में यह भी सवाल होगा कि आखिर सूर्य का जन्म हुआ कैसे? सूर्य का निर्माण साढ़े चार अरब साल पहले हुआ था, जब धूल और गैस का एक बादल, जिसे नेबुला कहा जाता है, अपने ही गुरुत्वाकर्षण के तहत ढह गया था, जिसके बाद वह बादल घूमने लगा और फिर एक डिस्क के रूप में चपटा हो गया। उसी के केंद्र में हमारे सूर्य का जन्म हुआ। उस घूमती हुई डिस्क के बाहरी इलाके में बाद में पृथ्वी और अन्य ग्रहों सहित हमारे सौर मंडल का निर्माण हुआ। खगोलीय विद्वानों का अनुमान है कि सूर्य के निकलने वाली गर्मी के लिए ईंधन लगभग अगले सात बिलियन से लेकर आठ बिलियन वर्षों तक के लिए अभी शेष है। तब तक हमारी मानव सभ्यता बहुत दूर जा चुकी होगी या फिर शायद हम किसी अन्य ग्रह पर बस चुके होंगे। अगर हम बात करें कि सूर्य कितना बड़ा है तो इसकी भूमध्य रेखा और ध्रुवीय व्यास में केवल दस किलोमीटर का ही अंतर है। सूर्य की औसत रेडियस छह लाख छियानवे हजार किलोमीटर है, जिससे इसका व्यास लगभग एक पॉइंट तीन नौ दो मिलियन किलोमीटर का हो जाता है। नासा के अनुसार आप सूर्य के सामने एक सौ नौ पृथ्वी को पंक्तिबद्ध कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि सूर्य पृथ्वी से कितना दूर है। जब सूर्य अपने नीचे की अवस्था में होता है उस समय पृथ्वी और सूर्य की दूरी लगभग एक सौ छियालीस मिलियन किलोमीटर होती है। लेकिन जब सूर्य अपनी उच्च अवस्था में होता है तब पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी एक सौ बावन मिलियन किलोमीटर होती है। तो दोस्तों, ये थी सूर्य से जुड़ी हुई कुछ जानकारियां। उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से कुछ जानकारी मिली होगी। तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। Thank you.